Chocolate Mommy से मैं सीमा सिंह आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको उत्पन्ना एकादशी की कथा सुनाने जा रही हूँ, जो मार्गशीर्ष कृष्ण पक्ष में आती है। कहानी इस प्रकार है। नैमिषारण्य क्षेत्र में श्री सूत जी ब्राह्मणों से बोले, हे ब्राह्मणों, विधि सहित इस एकादशी महात्म्य को भगवान श्री कृष्ण ने कहा था। प्रेमी जन इस व्रत की उत्पत्ति को प्रेम पूर्वक सुनते हैं और इस लोक में सुखों को भोग कर अंत में विष्णु पद को प्राप्त करते हैं। श्री सूत जी बोले, हे ब्राह्मणों, सबसे पहले इस एकादशी के महात्म्य को भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा था। उसी के अनुसार मैं आपसे कहता हूँ। अर्जुन ने कहा था, हे जनार्दन, इस एकादशी व्रत का महात्म्य क्या है? इस व्रत के करने से क्या पुण्य मिलता है और इसकी विधि क्या है? सो आप मुझे कहिए। ऐसा सुनकर श्री कृष्ण भगवान ने कहा, हे अर्जुन, सबसे पहले हेमंत ऋतु के मार्गशीर्ष महीने में कृष्ण पक्ष की एकादशी का व्रत करना चाहिए। दशमी की शाम को दातुन करना चाहिए, परंतु भोजन नहीं करना चाहिए। एकादशी की सुबह संकल्प नियम के अनुसार कार्य करना चाहिए। दोपहर में संकल्प पूर्वक नदी, सरोवर, बावड़ी, कुआं, तालाब में किसी पवित्र स्नान पर स्थान पर स्नान करना चाहिए। स्नान करने से पहले शरीर पर मिट्टी और चंदन का लेप लगाना चाहिए। चंदन लगाने का मंत्र भी इस प्रकार है। अश्वकांते रथकांते विष्णुकांते वसुंधरे उद्रातापी बराहेन कृष्णे न सतबाहुना मृति के हर में पापम यन्मया पूर्व संचितम त्वाहतेन पापेन गच्छामि परमागतिम। व्रत करने को स्नान करने के पश्चात पापी, चोर, पाखंडी, दूसरे की बुराई करने वाला, पर स्त्री के साथ गमन करने वाला, दुराचारी, दूसरे के धन को चुराने वाला, मंदिरों में चोरी करने वाला आदि इन सब मनुष्यों से बात नहीं करनी चाहिए। यदि अनजाने में इनसे बात हो जाए तो इस पाप को दूर करने के लिए सूर्य नारायण के दर्शन करने चाहिए। स्नान के बाद धूप, दीप, नैवेद्य से भगवान का पूजन करना चाहिए। रात को दीप दान करना चाहिए। सत्कर्म भक्ति पूर्वक करना चाहिए। उस रात को नींद और स्त्री प्रसंग को त्याग देना चाहिए। एकादशी के दिन रात्रि को भजन, सत्संग आदि करना चाहिए। उस दिन श्रद्धा पूर्वक ब्राह्मणों को दक्षिणा देनी चाहिए। उनसे अपनी गलतियों की क्षमा मांगनी चाहिए। धार्मिक जनों को शुक्ल और कृष्ण पक्ष की दोनों एकादशियों को एक सा समझना चाहिए, उसमें भेद नहीं करना चाहिए। सभी लिखी हुई विधि के अनुसार जो मनुष्य इस एकादशी का व्रत करते हैं, उनको शंखोद्वार तीर्थ में स्नान एवं दर्शन करने से जो पुण्य मिलता है वह एकादशी व्रत के पुण्य के सोलहवें भाग के बराबर भी नहीं है।
व्यतीत योग में, संक्रांति में तथा चंद्र व सूर्य ग्रहण में दान करने से और कुरुक्षेत्र में स्नान करने से जो पुण्य प्राप्त होता है, वही पुण्य मनुष्य को इस एकादशी का व्रत करने से मिलता है। अश्वमेघ यज्ञ करने से जो पुण्य प्राप्त होता है, उससे सौ गुना पुण्य इस एकादशी का उपवास करने से मिलता है। एक हजार तपस्वियों को साठ वर्ष तक भोजन कराने से जो फल प्राप्त होता है, वह फल इस एकादशी का व्रत करने से मिल जाता है। जो पुण्य वेद पाठी ब्राह्मण को एक हजार गोदान करने से मिलता है, उसमें दस गुना से अधिक पुण्य इस एकादशी का व्रत करने से मिलता है। दस श्रेष्ठ ब्राह्मणों को भोजन कराने से जो पुण्य मिलता है, वह इस एकादशी के पुण्य के दसवें भाग के बराबर होता है। दस उत्तम ब्राह्मणों को भोजन कराने से जो पुण्य मिलता है, उतना ही पुण्य एक ब्रह्मचारी को भोजन कराने से होता है। इस पुण्य से हजार गुना पुण्य कन्या और भूमि दान करने से प्राप्त होता है। कन्या और भूमि दान के पुण्य से दस गुना पुण्य इस दस गुना पुण्य इस भूखे को भोजन कराने से होता है। अन्न दान के बराबर संसार में कोई दूसरा दान नहीं है। इस दान से स्वर्गीय पितृ तृप्त हो जाते हैं। इस दान का महात्म्य में देवता भी वर्णन नहीं कर सकते हैं। निर्जल व्रत करने का आधा फल इस बार भोजन करने के बराबर होता है। उपरोक्त कोई सा एक भी व्रत जरूर करना चाहिए। एकादशी का व्रत करने पर यज्ञ, दान, तप आदि का फल मिलता है। अतः एकादशी का व्रत अवश्य ही करना चाहिए। इस व्रत में शंख से जल नहीं पीना चाहिए। मछली, सुअर, अन्न एकादशी के व्रत में वर्जित है। एकादशी का फल हजार यज्ञों से भी अधिक है। ऐसा सुनकर अर्जुन ने कहा कि हे भगवान, आपने इस एकादशी के पुण्य को अनेक तीर्थों के पुण्य से श्रेष्ठ बतलाया है और पवित्र बतलाया है। ऐसा क्यों बतलाया है, वो आप मुझे बताइए। भगवान श्री कृष्ण बोले, हे अर्जुन, सतयुग में एक महाभयंकर मुर नाम का एक दैत्य था। उस मुर दैत्य से सभी देवता अत्यंत भयभीत रहते थे। दैत्य इंद्र और देवताओं को जीतकर उन्हें उनके स्थान से गिरा दिया करता था। तब देवेंद्र ने महेंद्र से प्रार्थना की, हे शिव शंकर, हम सब लोग इस समय मुर दैत्य के अत्याचारों से मृत्युलोक में अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं। कृपा करके इस दुख, इस दुख से छूटने का कोई उपाय बतलाइए। तब महादेव जी बोले, हे देवेंद्र, आप श्री विष्णु भगवान के पास जाइए। इंद्र तथा अन्य देवता क्षीर सागर जहाँ पर है, भगवान विष्णु शेष शैया पर शयन कर रहे हैं। वहां गए और देवताओं सहित इंद्र ने उनकी इस प्रकार स्तुति की, हे देवताओं के देवता, देवताओं के देवताओं द्वारा स्तुति करने योग्य आपको बारंबार प्रणाम है। हे दैत्यों के संहारक, हे मधुसूदन, आप हमारी रक्षा करें। हे जगन्नाथ, समस्त दे, देव दैत्यों से भयभीत होकर आपकी शरण में आए हैं। आप इस संसार के कारक और कर्ता हैं, सबके माता पिता हैं। जगत की उत्पत्ति पालन, संहार करता और देवताओं की सहायता करने वाले और शांति प्रदान करने वाले हैं। आकाश, पाताल आप ही हैं। तीनों लोकों को उत्पन्न करने वाले ब्रह्मा, सूर्य, चंद्र, अग्नि, हव्य, स्मरण, मंत्र, यजमान, यज्ञ, कर्म, कर्ता, भोक्ता आदि आप ही हैं। हे देव, शरण में आए हुए की आप रक्षा करने वाले हैं। इस समय दैत्यों ने हमें स्वर्ग से निकाल दिया है। अब आप हमारी रक्षा कीजिए। देवताओं की करुण पुकार को सुनकर श्री विष्णु भगवान बोले, हे देवताओं, यह कौन सा दैत्य है जिसने देवताओं को जीत लिया है? वह कहाँ रहता है तथा उसमें ऐसा क्या बल है? यह सब मुझे कहो। भगवान ने वचनों को सुनकर इंद्र बोले, हे भगवान, प्राचीन समय में नाड़ी जग नाम का एक दैत्य था। उस दैत्य की ब्रह्मवंश से उत्पत्ति हुई थी। उसी दैत्य के लड़के का नाम मुर है। वह अपनी राजधानी चंद्रावती में रहता है। वह अपने बल से समस्त विश्व को जीतकर और सभी देवताओं को देवलोक से निकालकर इंद्र, अग्नि, यम, वरुण, चंद्रमा, सूर्य, पृथ्वी को तपाता है। मेघ बनकर जल की वर्षा करता है। अतः आप उस दैत्य को मारकर देवताओं को जीत कराइए। इंद्र के वचन सुनकर श्री विष्णु भगवान बोले, हे देवताओं, मैं तुम्हारे शत्रुओं का शीघ्र ही संहार करूँगा। अब सब चंद्रावती नगरी को जाइए। इस प्रकार भगवान विष्णु देवताओं से कहकर उनके पीछे पीछे चंद्रावती नगरी को चल दिए। उस समय मुर अनेक दैत्यों के साथ युद्ध भूमि में गरज रहा था। युद्ध होने पर असंख्य दानव अनेकों अस्त्र शस्त्रों को धारण कर देवताओं से युद्ध करने लगे, परंतु देवता दानवों के आगे एक क्षण भी न ठहर सके। तब भगवान विष्णु भी युद्ध भूमि में आ गए। दानवों ने भगवान विष्णु को देखा तो उन पर अस्त्र शस्त्रों का प्रहार करने लगे। भगवान विष्णु भी चक्र चक्र और गदा से उनके शस्त्रों को नाश करने लगे। इस युद्ध में अनेकों दानवों सहित लिए सो गए, परंतु दैत्यों का राज्य मुर भगवान के साथ निश्चल भाव से युद्ध करता रहा। भगवान विष्णु मुर को मारने के लिए जिन जिन शस्त्रों का प्रयोग करते हुए सब उनके तेज से नष्ट होकर पुष्पों के समान गिरने लगते। वह आपस में मल्ल युद्ध करने लगे, परंतु उस दैत्य को न जीत सके। अंत में भगवान विष्णु शांत होकर विश्राम करने की इच्छा से बद्री का आश्रम गए। उस समय अड़तालीस कोस लंबी एक द्वार वाली हेमवती नाम की गुफा में शयन करने के लिए विष्णु भगवान घुसे। हे अर्जुन, अतः मैंने उस गुफा में शयन किया। वह दैत्य भी वहाँ आया, मुझको शयन करता देखकर मारने को तैयार हो गया। उसी समय मेरी देह में एक अत्यंत सुंदर कन्या दिव्य अस्त्र धारण करके उत्पन्न हुई और दैत्य के सामने आकर युद्ध करने लगी। वह दैत्य इस कन्या से लगातार युद्ध करता रहा। कुछ समय बीतने पर इस कन्या ने क्रोध में आकर उस दैत्य के अस्त्र शस्त्रों के टुकड़े टुकड़े कर दिए और उसका रथ तोड़ दिया। इस पर दैत्य क्रोधित हो गया और मल्ल युद्ध करने लगा।
उस कन्या ने उसको धक्का देकर मूर्छित कर दिया। जब वह दैत्य मूर्छा से जगा तो उस कन्या ने उसका सिर काट कर यमपुर पहुंचा दिया। अन्य समस्त दानव भी ऐसा देखकर पाताल लोक चले गए। जब भगवान विष्णु की निद्रा टूटी तो उस दैत्य को मरा देखकर अत्यंत आश्चर्य करने लगे और विचारने लगे कि इस दैत्य को किसने मारा। तब कन्या भगवान से हाथ जोड़कर बोली कि हे भगवान, यह दैत्य आपको मारने को तैयार था, तब मैंने आपके शरीर से उत्पन्न होकर इसका वध कर दिया। इस पर भगवान बोले, हे कन्या, तूने इसको मारा है, अतः मैं तेरे ऊपर अत्यंत प्रसन्न हूँ। तूने तीनों लोकों के देवताओं को सुखी किया है, इसलिए तू अपनी इच्छा अनुसार वरदान मांग ले। कन्या बोली, है भगवान, मुझे यह वरदान दीजिए कि जो मेरा व्रत करे उसके समस्त पाप नष्ट हो, अंत में वह स्वर्ग को जाए। मैंने इस व्रत का आधा फल रात्रि को मिले, उसे आधा फल एक समय भोजन करने वाले को मिले। जो मनुष्य भक्ति पूरे मेरे व्रत को करे वह निश्चय ही आपके लोक की को प्राप्त करे। कृपया मुझे ऐसा वरदान दीजिए जो मनुष्य दिन में तथा रात्रि को एक बार भोजन करे और धन धान्य से भरपूर रहे। इस पर भगवान विष्णु ने उस कन्या से बोला, है कल्याणी, ऐसा ही होगा। मेरे और तेरे भक्त एक ही होंगे। अंत में संसार प्रसिद्धि को प्राप्त होकर मेरे लोक को प्राप्त करेंगे। हे कन्या, एकादशी को पैदा करने से तेरा नाम भी एकादशी हुआ। जो मनुष्य तेरे इस व्रत को करेगा उसके समस्त पाप नष्ट हो जाएंगे और अंत में मुक्ति को प्राप्त होंगे। तू मेरे लिए अब तीज, आठे, नवमी और चौदह से भी अधिक प्रिय है और तेरे व्रत का फल सब तीर्थों के फल से महान होगा और यह मेरा कथन सत्य है। ऐसा कहकर भगवान उसी समय अंतर्धान हो गए। एकादशी भी भगवान के उत्तम वचनों को सुनकर अत्यंत प्रसन्न हुई। हे अर्जुन, सब तीर्थों, दानों, व्रतों के फल से एकादशी का व्रत सर्वश्रेष्ठ है। मैं एकादशी व्रत करने वाले मनुष्यों के शत्रुओं को, विघ्नों को नष्ट कर देता हूँ और उन्हें मोक्ष दिलाता हूँ। हे अर्जुन, यह मैंने तुमसे एकादशी की उत्पत्ति के बारे में बतलाया है। एकादशी पापों को नष्ट करने वाली, सिद्धि को देने वाली है। उत्तम मनुष्य को दोनों पक्षों की एकादशियों को समान समझना चाहिए, उसमें भेदभाव मानना उचित नहीं है। जो पुरुष विष्णु भक्त हैं उनको धन्य है। जो मनुष्य एकादशी महात्म्य का श्रवण में पठन करते हैं उनको अश्वमेध यज्ञ का फल मिलता है। जो मनुष्य भक्ति पूर्वक कथा सुनते हैं, विष्णु लोक को जाते हैं, करोड़ों वर्षों तक उसकी इस जगह पूजा होती है। जो एकादशी महात्म्य के चौथाई भाग को सुनते हैं उनके ब्रह्म हत्या आदि पाप नष्ट हो जाते हैं। विष्णु धर्म के समान संसार में कोई दूसरा धर्म नहीं है और एकादशी व्रत के बराबर कोई दूसरा और व्रत नहीं है। तो कथा का सार इस प्रकार है कि यह एकादशी भगवान विष्णु की साक्षात शक्ति है, जिस शक्ति ने इस राक्षस का वध किया, जिसे भगवान के पाप रूपी राक्षस भला कैसे ठहर सकते हैं। जिस शक्ति ने देवताओं को सुख दिया, प्राणी मात्र को क्या नहीं दे सकती। सुख, समृद्धि, शांति, मोक्ष सभी कुछ सहजता से प्राप्त होते हैं। तो आज मैं।